हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे Farmer Protest के बारे में, जो कि अभी हाल ही में दिल्ली और दिल्ली के बॉर्डर पे, दिल्ली हरियाणा बॉर्डर पे जो चल रहा है, उसमें किसान क्या-क्या मांग कर रहे हैं और क्या इनका एक एक डिमांड है, उसके बारे में हम लोग एक बार डिटेल जानकारी देखेंगे। तो सबसे पहले एक बार विजुअल देख लीजिए क्या क्या है कि आज ये दिल्ली बॉर्डर का सीन है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि किसानों की क्या-क्या डिमांड है, उसके बारे में देख लेंगे और आगे कैसे ये समस्या का समाधान हो सकता है। तो सबसे पहले किसान भाई का जो डिमांड है, किसानों की क्या-क्या मांग है, हम लोग डिटेल में देखें। सबसे पहले एमएसपी की गारंटी पर कानून बने, मतलब वो लोग गारंटी एमएसपी चाहते हैं कि जो भी फसल उपजाते हैं उन्हें सरकार के द्वारा खरीदा जाए। हम लोग इस पर एक डिटेल में भी देख लें कि एमएसपी क्या होता है और इसमें कितने फसल एमएसपी के अंतर्गत आते हैं। दूसरा है किसानों के खिलाफ दर्ज मुकदमों की वापसी हो, जो कि 2020-21 में जो ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे किसान भाई, उस टाइम इनके, इनके खिलाफ जो मुकदमा दर्ज किया गया था उन, उनके मुकदमों की वापसी किया जाए, मतलब उन पर एफआईआर रद्द हो। तीसरा है लखीमपुर खीरी मामले में किसान परिवारों का मुआवजा हो। जो लखीमपुर खीरी की घटना हुई थी 2022-23 में, उसमें क्या है, जो किसान भाई जिनकी मृत्यु हुई थी उन्हें सरकार के द्वारा मुआवजा दिया जाए। चौथा है स-, सरकार है जो किसानों का सारा कर्जा माफ़ करे। जो जो किसान भाइयों ने जो प्रोटे जो अपने फसल उपजाने के लिए जो कर्ज लिया है वो पूरा पूरा कर्ज माफ़ हो। अगला है किसानों को प्रदूषण कानून से बाहर रखा जाए, मतलब कि जो आप लोग देखते हैं दिल्ली में जो स्मॉग की घटना होती है, अ, अक्टूबर नवंबर दिसंबर के टाइम में, उसके लिए कानून जो बनाया गया है कि स्टेबल वार्निंग के लिए उसका उस प्रदूषण कानून से किसानों को बाहर रखा जाए। अगला है किसानों को और खेत मजदूरों को पेंशन मिले, मतलब यदि जो किसान खेती कर रहे हैं उनका साठ वर्ष के बाद उन्हें एक निश्चित पेंशन मिले, ये किसानों की बेसिक डिमांड है। अब हम लोग देखेंगे सबसे पहले कि एमएसपी क्या होता है। तो एमएसपी है, MSP is the guaranteed amount paid to farmer when the government buys their produce. तो एमएसपी एक गारंटीड होता है, मा-, मानिए कि एक गेहूं के लिए एमएसपी क्या सोलह सौ रुपये निर्धारित किया गया, तो मतलब इससे नीचे प्राइस, इससे नीचे प्राइस है जो केंद्र सरकार के द्वारा जाती है तो इससे सरकार खरीद लेगी। मतलब क्या है, किसी भी फसल का एक निश्चित प्राइस सरकार के द्वारा फिक्स कर दिया जाता है। ये जो फिक्स किया जाता है ये है, ये recommendation of commission of agriculture cost and price C A C P के रिकमेंडेशन पे ये प्राइस निर्गत किया जाता है। तो आगे देखते हैं हम लोग न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होता है। तो एमएसपी एक गारंटीड, गारंटीकृत राशि है जो कि किसानों को तब दी, दी जाती है जब किसान उनकी फसल खरीदते हैं। और ये किनके आयोग की सिफारिश पे किया जाता है, commission for agriculture cost and price, जिसे शॉर्ट फॉर्म में सी ए सी पी भी बोलते हैं। इनमें क्या होता है, उत्पादन लागत, मांग और आपूर्ति, बाजार मूल्य रुझान और अंतर फसल मूल्य समानता आदि आदि जैसे विभिन्न कारकों पर विचार करके ये निर्गत किया जाता है कि कितना एमएसपी होगा। सीएसीपी है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में। पहली बार ये किसान कृषि एवं किसान मंत्रालय के अंतर्गत एक कार्यालय है जो कि उन्नीस सौ पैंसठ में बना था।
इसके लिए जो निर्णय लिया जाता है प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में cabinet committee on economic affairs के द्वारा। एमएसपी का जो एम है, जो उद्देश्य है, उत्पादकों को उनकी फसल के लिए लाभकारी मूल्य सुनिश्चित करना। मतलब जो कि यदि पैसे लगा रहे हैं पंद्रह सौ तो पंद्रह सौ से नीचे घाटे में ना बेचे, एक निश्चित अमाउंट उनको मिले जिससे कि किसानों की एक निश्चित आमदनी बना रहे। आगे देखते हैं हम लोग किसानों की जो इस बार की मांग है, 2024 में जो प्रोटेस्ट शुरू हुआ है उसमें क्या क्या इन पे मांग है। सबसे पहले किसानों की मांग है, किसान नेता न्यूनतम समर्थन मूल्य पर कानून बनाने की मांग कर रहे हैं। ये जो Farmer Protest कर रहे हैं वो चाहते हैं कि एमएसपी पे सरकार एक कानून लेके आ जाए जिससे कि उन्हें गारंटीकृत एक, एक उनके एमएसपी पे उनके सामान जो बेच रहे हैं, जो जो उपजा रहे हैं उन पे एक निश्चित सरकार, सरकार निश्चित मूल्य पे खरीद ले। दूसरा है कि किसानों ने दिल्ली मोर्चा के दौरान केंद्र सरकार की ओर से जिन मांगों को पूरा करने का भरोसा दिया गया था उन्हें तुरंत पूरा करने की मांग किया जाए। मतलब कि जो, जो कि पिछले बार प्रोटेस्ट में जो जो मांग किया गया था उसको सरकार के द्वारा भरोसा दिया जाए कि इस ये जो मांग है इसे पूरा कर दिया जाएगा। आगे है हमारा साल 2021-22 में किसान आंदोलन में जिन किसानों पर मुकदमे दर्ज हुए हैं उन्हें रद्द करने की मांग शामिल है। मतलब कि 2020, 21, 22 में जो किसान भाई प्रोटेस्ट कर रहे थे उन पे जो मुकदमे दर्ज किए गए थे उन-, उन्हें रद्द करने की मांग शामिल किया गया है। चौथा है कि इस बार के आंदोलन में केंद्र सरकार से किसानों की मांग है कि पिछले आंदोलन में जिन किसानों की मौत हुई है, लगभग साढ़े सात सौ किसानों की मौत हुई थी, उन जिन किसानों की मौत हुई है उनके परिवार को मुआवजा तथा एक सदस्य को नौकरी देने की मांग की गई है। तो जो किसान, जो किसान मरे थे 2020-21 के प्रोटेस्ट में उनके, उन्हें, उन्हें कुछ मुआवजा दिया जाए और उनके परिवार में से एक को सरकारी नौकरी दिया जाए या कुछ नौकरी देने की मांग की गई है। आगे है कि किसान नेता चाहते हैं कि लखीमपुर खीरी में जो लखीमपुर खीरी हिंसा हुई था उसमें पीड़ितों को केंद्र सरकार के द्वारा न्याय दिया जाए और उनके एक परिवार के सदस्य को नौकरी दिया जाए। जो कि, जो कि लखीमपुर खीरी घटना में हुई थी उनके किसानों के परिवारों को उनके मुआवजा दिया जाए और एक, एक परिवार के सदस्य को न-, अ, मुआवजा के साथ एक नौकरी भी दिया जाए। आगे क्या है, दिल्ली कूच करने वाले किसान नेताओं को इस बार सरकार से मांग है कि सभी किसानों का सरकारी और गैर सरकारी कर्ज माफ़ करें। मतलब जो किसान भाइयों ने जो अपने फर-, फसल उप-, उपजाने के लिए जो कर्ज लिए हैं उनके सारा जो, जो भी सरकारी हो या गैर सरकारी कर्ज दोनों माफ़ करें। अगला है कि 60 साल से ऊपर के किसानों को दस हज़ार रुपये पेंशन देने की मांग भी शामिल है। मतलब जो किसान है जो पिछले जो कि अपने 60 साल की उम्र तक पहुंच, पहुंच चुके हैं, अपने 60 साल की उम्र तक, उनके लिए एक गारंटी दस हज़ार रुपये पेंशन देने की मांग किया गया है। अगला है आठवां मांग कि कृषि एवं दुग्ध उत्पाद, फल, सब्जियां और मांस पर आयात शुल्क को कम कर दिया जाए। जो कि इस फ-, इन, इन जो चीज़ों पे इंपोर्ट ड्यूटी लगा हुआ है उसमें कम, कम, कम करने की मांग किया गया है। अगला है कि किसान नेता किसान, किसान नेता स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश को लागू करने की मांग कर रहे हैं। मतलब क्या है कि जो एमएसपी पे जो रेल जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है उससे प्लस फिफ्टी, मतलब जो कि प्रोडक्शन है उसके पचास परसेंट ज़्यादा उससे इसका एक गारंटी किया जाए कि इनमें इनका जो, जो स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश किया गया उसका पूरा का पूरा उनके मांग, मांगों कर रहे हैं। मतलब एमएसपी प्लस फिफ्टी जो प्रोडक्शन कॉस्ट प्राइस है उसका पचास परसेंट ज़्यादा वो मांग कर रहे हैं, जो कि स्वामीनाथन आयोग का रिपोर्ट है। अगला है कि केंद्र सरकार से कीटनाशक बीज और उर्वरक अधिनियम में संशोधन करके कपास सहित सभी फसलों के बीजों की गुणवत्ता में सुधार करने की मांग कर रहे हैं। मतलब कि केंद्र सरकार से किसान हैं जो कीटनाशक बीज और उर्वरक अधिनियम में संशोधन करके कपास सहित सभी फसलों की बीजों की गुणवत्ता में सुधार करने की मांग किया जा रहा है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं कि एमएसपी है जो अभी किन किन फसलों पे लागू किया गया है। तो एमएसपी है जो जो कि केंद्र सरकार कृषि लागत और मूल्य आयोग की सिफारिश के आधार पर हर साल खरीफ और रबी सीजन से पहले 24 फसलों के लिए एमएसपी अधिसूचित करती है। इन फसलों में अनाज है, मोटे अनाज है, दाल है जैसे खाद्यान्न शामिल है। हालाँकि सरकारी खरीद काफ़ी हद तक कुछ खाद्यान्नों जैसे कि धान, गेहूँ तक ही सीमित है। इनमें से सबसे ज़्यादा खरीद होते हैं जो चावल और गेहूँ की होती है, जो कि एमएसपी के लिए जो चौबीस जो चौबीस फसलों की एमएसपी अधिसूचना जारी किया जाता है, ये केंद्र सरकार के द्वारा कोई भी फसल के जो कि खरीफ और रबी के लिए होता है उसके पहले जारी कर दिया जाता है। आगे क्या है, एमएसपी क्या होता है? एमएसपी एक निश्चित मूल्य पर केंद्र और राज्य सरकारें हैं जो कि उनकी उनके द्वारा एजेंसियां हैं जो किसानों से खाद्यान्न खरीदती हैं। और इसका क्या होता है, ये खरीद केंद्रीय पूल के तहत की जाती है, जिसका उपयोग पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और अन्य कल, कल्याणकारी योजनाओं के तहत खाद्यान्न मुहैया कराने में किया जाता है। तो ये किसानों की जो जो मांग है एक बार आप लोग फिर से देख लीजिए, जिसके लिए लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो आगे देखते हैं कि क्या होता है, कि क्या बदलाव आता है, सरकार के द्वारा उनकी मांगें मानी जाती है या नहीं मानी जाती है। तो आप लोग इसके इससे जो भी अपडेट आएगा मैं इसे अपडेट करता रहूँगा। तो थैंक यू एवरीवन, जो भी इस चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें। Thank you.